गदरपुर के गूलर भोज में 50 युवाओं ने राष्ट्रीय बजरंग दल पर विश्वास जताते हुए सदस्यता ग्रहण करते हुए कार्यक्रम की शुरुआत प्रभु श्री राम के चित्र के सम्मुख दीप प्रज्वलन करके की। साथ ही सभी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर हिंदुओं के साथ हो रहे अत्याचारों के बारे में जानकारी दी गई। इस दौरान अहित के प्रांत अध्यक्ष डॉक्टर आर के महाजन ने कहा कि आज गुलर भोज के शिव मंदिर प्रांगण में राष्ट्रीय बजरंग दल एवं अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं की एक विशाल बैठक का आयोजन किया गया है। इस बैठक का मुख्य उद्देश्य था कि क्षेत्र में हिंदू विरोधी गतिविधियां, राष्ट्र विरोधी गतिविधियां और समाज विरोधी गतिविधियां जो हो रही हैं उन पर अंकुश कैसे लगाया जाए। राष्ट्रीय बजरंग दल के कार्यकर्ताओं को पुलिस प्रशासन पूरा साथ देगी, ऐसी बात कही गई है। लाइव uttarakhand के लिए दिनेशपुर से डीके सरकार की रिपोर्ट।
आज गुलर भोज के शिव मंदिर प्रांगण में राष्ट्रीय बजरंग दल एवं अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं की एक विशाल बैठक हुई। इस बैठक का मुख्य ध्येय यह है कि इस क्षेत्र में जो भी हिंदू विरोधी गतिविधियां, राष्ट्र विरोधी गतिविधियां या समाज विरोधी गतिविधियां हो रही हैं, उन पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस प्रशासन का कार्यकर्ता पूरा साथ देंगे। यहाँ की टीम का गठन भी हो गया है। राष्ट्रीय बजरंग दल में सुभाष जी को नगर अध्यक्ष का दायित्व दिया गया है। इनके साथ सात लोगों की टीम और बनाई गई है। यह टीम समय समय पर क्षेत्र का भ्रमण करेगी, हिंदू समाज के लोगों के पास जाएगी। अगर उनके कोई भी उनकी अगर दिक्कत है, कोई भी परेशानी है, कहीं उनको कहीं कार्यकर्ताओं की सहयोग की ज़रूरत है, तो उन सबका पूरा उचित सम्मान किया जाएगा और सहयोग किया जाएगा।
uttarakhand की हर खबर देखने के लिए सब्सक्राइब करें लाइव uttarakhand और बेल आइकन दबाना ना भूलें।